इस बंस में संत होगा, इस बंस में दुख्ट परदा होगा, ऐसी वाद भी है एक ही माता-पिता से दो प्रकार के संत और रस्त हो सकता है, इसने वाद दुख्ट परदा होते हैं। एक ही माता पिता से पैदा होते हैं लेकिन उनके सुहाव में जलच जोग जिमी गुनगी लगा ही एक की बृत्थी होती है जोग के समान जो दूसरे के खून पीता है और दूसरे की बृत्थी होती ही जलच के समान कमल के समान जो दूसरे के रिप्ती बृती करता है इसलिए मैं आपकों से बता रहा था कि ये जो बृती है जलज और जोग की ये इस समाज में रहने वाले लोगों की बृती है दो प्रकार के लोगों की व्याख्या गीता के सोलह रख्यान भगवान ने किये उन्हों में बता है दो भूद सर्गर उन्हों के असमिंदर्य आसुरियत इस रिष्टी में दो प्रकार के भूद सर्गर है एक को असुर करते हैं दूसरे को देवता करते हैं एक जिन मैं पढ़ा रहा था विरुषिश कुछ आया है विजिश से उनको तो यह मैं बता रहा था कि देखिए आस्चल की बाद रावन और हनुमान जी की बाद बता रहा था कि रावन और हनुमान जी यह दोनों आपको भी साहिज बता हो गया भी होगा आस्चल जाये के साहिज यह दोनों कजल ब्रदर थे कजल मुर्द जाने आज को कजल मुर्द करते हैं हाँ अलिए चेशेरे भाई आम लोगने सुना होगा ब्रह्मदेव के साथ पुत्र और साथ पुत्रों में बशिष्ट का नाम सुना है ब्रेश्पर्दी का देवताओं के गुरू थे ब्रेश्पर्दी और पुलस्त थे दूसरे सब्सक्रिश्यों में पुला पुलस्त करतू और ये पुर्दिष्ट माने जाते ब्रेश्पर्दी आज ब्रेश्पर्दी के पुत्र केशरी केशरी के पुत्र हनमानी हाँ रसोटी ब्रेंपती के पुत्र केशरी, केशरी के पुत्र हर्माजी और ब्रेंपती के दूसरे भाई, सगे भाई पुलस्त, पुलस्त के पुत्र विस्चे स्रवा और विस्चे स्रवा के पुत्र रावन कितना फ़र्क है, है को जूरी कितनी जूरी है भरावताईए कोई उड़ी नहीं एक ही पुल में पेदा हुई है पर दादा दोलों के एक है और इसी लिए हनुमान जी जाते हैं तो वो अंगल की तरह उसे गालिया भी देते रावड को बल्कि बड़े प्यार से इंजल के साथ कते हैं रिशी पुलते जैसर भी मलमयंका एंजल महाली हो कलंका उसके ही हाथ जो अगर के बढ़ा भाई है उनसे आयों में बहुत बढ़ा है इसके बिनती करूं जोरिकर रावन सुनवान नतजिमोर सिखावन हाथ जो दें प्राथना करते हैं कि अदर देटे इन आ ठी कि असंत कहां फैदा हो न्यकुत को ही हो उन्यश्त जाती है नहीं मे ल grant अधर में चुक्ता हुं किसी बिंस ने हो सकता है एक ही माता पिता से एक देवता प्यदा हो सकता है दूसरा असर प्यदा हो सकता है इसलिए तुरसी दाजियने क्यों इतनी डात गयी कि परंदोही का कैसे जाना जाएगी है उसलिए कैसे जाना जांकि यह मनुजात है कि पौन भूपार्दार्ठ जो अकार conventional सुद्सरे करता है और जो दूसरे की इस्तृ के ओपर दिश्क्रल almost परधन और जो हमेशा दूसरे के धन दो एक्षा करता है अच्छे से अच्छे आदमी के प्रतिवी उसके मुख्षे कोई अच्छा सब्सक्राइब वो यहीं कहेंगा कि वो तो मानी चाहिए तो उसी दाजी कहते हैं यह चार लक्षन जिसमें हैं परदोही परदारत परधन परअपवाद काते नरपावर पाप में ऐसा जो मनुष्य है वो नीच है और उसका जीवन पाप में जीवन है और साकार औरतिये जिसका देह धरे माइजाद वह मनुष्य स्सर्णाज का नाष्य करने वाला साच्छात राच्छा सच, और इसी है प्रकार से एक दूसरी दो पीवनें कहा कैंड दो है जो अपने मांता को पिता को देव को नहीं मांता नहीं मांता एक जिगा में बेटा हुआ था बाप और बेटे में लड़ाई हो रही थी बाप कर रहा था कि मैंने तुम्हें कितनी मिन्नत की थी देवताओं से देवियों से, महाताओं से तब तुम्हें पाया थी क्या इसी दिन के लिए मैंने तुम्हें पाल करके जन मुझे पाल करके बढ़ा किया जानते हैं वो लड़किन क्या उतर दिया वो कहता हम जानते हैं आप मुझे पजिदा करने गए थे हम और मज़ा लेने गए थे हम तो 20 मिट पर कुड़े तो आप क्या करते हैं सोच पर जो पुत्र ये सोचता है उन्हें खितागे प्रती उसको आप क्या कहते हैं जी मनुष्च तुमसिदाजी कहते हैं ये मनुष्च नहीं है मानई मातु पिता नहीं देवा साधुनसन करवा मैं सेवा जिनके यहा आचरन भवानी ते जानो निसिचरस बप्राई का ये राक्षशों के लख्षण ये निसाचर हैं इनका और कोई दूसरा नाम करूंच दीक नहीं इनको निसाचर कहना चाहिए और आज कल आप देख दिये तुशिचा जी निश्चर्डों में बाहे खर बहुंच और दुआरा जे लंपत परधन परदारा यहां शुरू करते हों समाज में ब्रदी किसकी हो रहे हैं जब भारत शुतन तरह हुआ था कि यहां पर पूरे भारत में 20% लोग मान साहरी थी और इस समय काडेटा आप कहीं पता लगाई थी सत्तर से उपर पहुंच गई है जिन महलों में जिन घरों में बात नहीं कहता जिन महलों में कभी सराव कोई बेक्टी चोरी से ले आता था तो दस बार सोचता था कोई देखने ले और यदि महले को पता चलिया कि ये सराब पीता है तो महले के लोग उसको देखना पसंद नहीं करते थे आज की गती देखते हैं मागमा गांडी करते थे एक भारत जब शुतंत होगा तो सबसे पहले दो काम में करूँगा गव हंद्या बंद करूँगा और स्वराब बंद करूँगा और गांडी के वियाईयों ने जब भारत शुतंत हुआ अब गव हंद्या बंद तो दूर रही आपको जानकर आश्चर्च होगा 46 अज़ार गवी रोज भारत में कटती है 46 अज़ार रोज कटती है और दिनो दिन गव धनका हराश होता जा रहा है किसी में साहस नहीं की बोले एक दिन में बिनवाजी के आश्रम से प्रकासित होने वाली एक पत्रिका पढ़ रहा था जिसमें उन्हेंने सारा विबरण दिया था और उसमें बताया था कि कितने करोर का इस साल का ठीका है भारत सरकार जर्मनी को गव मांस बेचे लिए और उसके बदले में क्या आएगा जर्मनी से भी उसमें लिखा था कि गव मांस देगी सरकार उसके बदले में ये जर्मनी से आएगा और जो उसके बदले में आएगा उस मुन्म से आम जंटा की कुछ लेना देना नहीं हैं। गांधी जी करते रहे हैं कि जब भारत स्वत्रत होगा तो गवु हत्याबंद होगी दुए और सराब बंदी होगी अधिन हर्याना में जहां हम रते हैं हर्याना में घर गर की इसंतियाय कठा होकर अंदोल्म कर रही है और जहां सराथ के ठीके दिये जारे मां जाकर धरना देती हैं लेकिन शरकार क्या करती है कि इनके अंदोल्म से कुछ नहीं होगा हमारे ठीके की लिलामी पिछले साथ से अधिक दापर हो रहे हैं मतल मेंसरे रहे में कुछा है कि खार के किया कर सकते है सरकार की नीटी है अरे हम का तु मनिस्ठ थो क्यों के कुछ मेंद कर सकते हो मेरे बस की बात नहीं है है मात ऑप जर्दा के लिए पैसा चाहिए है हॉ उख स्धा क्या करो垂ए से इतने क्रोड रुपे साथ क्याम नहीं है इससे हमका यह पैसा किसे लिए चाहिए जनता करिए हमका जनता को सराब पिलाकर तुम पैसा इठा करके जनता का हिन्द्या करोगे सोचे पहले लेकिन नहीं सरकार इसके लिए तयार नहीं है गव हंत्या और सराब के बृद्धी ये दोनों किसी भी जादी के किसी भी नेशन के लिए अबसाप है लेकिन ये हो रहा है और सारा भारत तमासा देख रहा है आप जिराव सोचिए आप किसी की घर जाते हैं वहाँ जाने प्रोष से आप से बूश्ट आके वही ठंडा पियेंगे घरब जब आप कर दियें हैं तो ठंडा ने लेंगे क्या लाता है आपके लिए कोका कुला लाएगा लिंका लाएगा जो कुछ आज पर चलता है एक दिन मैंने पूछा हमका कि ये कितने काता है भई हमें क्या पता था कितने काता है बताया कि ये पांच रुपे काता है ये चार रुपे काता है आपका इसमें है कितना माल का दो सो ग्राम दो सो ग्राम एक बोतल में लिंके की समझ दो 200 ग्राम उसमें पानी है और उस पानी का आप 4 रुपे देते हैं 200 ग्राम का एक कीलो का क्या पाव हुआ कितनी गीवत हुए 25 रुपेया कीलो मैंने उससे कहा हुआ कि तुम 25 रुपेया कीलो लिमका इंको पिला रहे हो और दूद के नहीं 200 ग्राम इंको दे देते कितने काईगा वई जदि 10 रुपय कीले दूद हो तुमारे हाँ तबी 200 ग्राम का कितना हुआ सोचो पहले बड़े हराम से दे सकते हो तू 4 रुपय का ये ठंडा इंको पिला रहे हो लेकिन 2 रुपय का दूद नहीं पिला सकते तुम दूद नहीं पिला सकते 10 रुपय कीलो हो तब लेकिन नहीं दूद पीने के लिए तयार लिए हो कोका कोला पीने के लिए तयार है चाय पीने के लिए तयार है दूद हजम नहीं होता जहां दूर्ज़ नहीं हैं वहां बुद्धी कहां से आए जिए जिरा सोचो तो आप कर्पना कीजिए समाज के पतल का रास्ता किस प्रकार से स्वेब और प्रस्ट कर रहा है अपने बिनास की जिसा से मनुष कैसे त्यार कर रहा अने प्रकार के गेस्टिक डर्बल अने प्रकार के रोग इसी अवंच वक्षण से हो रहें लेकिन मन उस्सी राज़ते पर चलना तुछिदा जी है का कि बाद हे खल जब रामन का थियाचार बढ़ता है तो रामन का समाज बढ़ता है रावन के समाज का लक्षन बता रहे तुम से लाजी बारे खल का खल किसे करते हैं का बहुत चोर जुवारा चोरी जुवा जुवा खेलने वाला तो चोरी करेगा है नहीं करेगा तो कहां से उसे पूरा करेगा एक राजा ने अपने देश के सारे बिसनी लोगों को बुलाया का वही तुम लोग बताओ तुम्हारा देनी खर्च कितना है हम अपने राज को से देगे तुम लोग समाज में कोई न्याय मत करो ठीक है आ गया गाजा पीने वाला उसे पूछा कितना तुम्हारा देनी खर्च है उतने बताया, बांदे, अफिर खाने वाले को बांदिया, जितने पस्री जे सब के लिए उसने खर्चा बांदिया, आखिर में बुलाया जुवारी को, उससे कुछा रही तेरा कितना खर्च है, करता हुजुन उनका सारा राज एक दाव पर, अभी कोई पूछने वाला है, ज भाईयों को लगा दिया, फिर में इस तरी तक को लगा दिया, और फिर जुवे में आख स्वेट को हार गया, तो जुवे के कहीं हंत है, नहीं है, तुर सिदाज लिए लिए ये खल के लक्षन है, और जिनों जिनिस का प्रचलन होता जा रहा है, आप अपने समाज में देख काबिल ही नहीं है तो, किसी से पूछा को भई तुम्ही अनर्थ कैसे करने लगे, वो कहता क्या करें, समाज के साथ रहना है, तो वही नारी की समाज तुम्हे मिला है रहने के लिए को अच्छा समाज बना लो पने लिए तो, लेकिन ऐसा नहीं है, तो मैं आपना उसे बता कि तुर्सिदा जी यहां पर लक्षन बता रहें, बाढ़े खल बहुत जोर जुवारा, जे लंपक पर धन पर दारा, जब यह बतियां बढ़ेंगी, सुभावतर, पराय थन और पराय इस्त्री पर दिश्टी जाएगी, और जब पराय थन पराय इस्त्री का लो बढ़ेगा कोई भी मानता पिता यह नहीं चाहता कि मेरा लड़का पतित हो, चाहिए वो सुभ पतित क्यों नहीं हो, लेकिन वो यह नहीं चाहता कि मेरा लड़का भी सी राते पर चले, क्योंकि वो लड़के का मनलग चाहता है, कल्यान चाहता है, वो सोता है, मैं तो अपना सरो नास कर प्राणियों स्युक्त जो मानो समाज है उस समाज को आप कौन सी उन्मति की दिशाज दे सकते हैं कहाने जाएंगे उसे कौन सी उत्थान का मार्ग बताएंगे इसलिए ऐसे समाज से भी मुखो करके संथ समाज की तरफ आपको बढ़ना होगा जो आपको उंचे ले जाए नती माने होता है ले जाने वाला उत माने उंपर नती माने नीधादू है ले जाने कर्थ में आता है तो उसका आर्थ होता है उतनती माने जो आपको उपर ले जाए तो उपर ले जाने वाली परक्रिया जो है वो तो आपको संग से इपरात हो सकती तो उसे राजिक घोटना है को मा कुसंगत पाई नसाई रहे नीच मते चतुराई आप कितने भी चतुर क्यों नहूं कितने भी कुशन क्यों नहूं जदि कुशंगती में आप बैचने लगेंगे तो थोड़े दिन में आपकी चातरी समात्त हो जाएगे और उस कुशंगत का और आपके जीवन को अविशाद बना देगा इसलिए मापुर्शों की आग्या है कि आप अपने जीवन को सत्मार पर ले जाने के लिए सत्संगती की सरण लिजी और सत्संगती में जाएगे आपको विवेग प्राप्त होगा विवेग प्राप्त होने पर ही आप सही में ध सुन्धान करके धर्म को धान करते केंगे और धर्म ही आपके लिए अर्थ और काम का और साथ में मोच का प्रदाता बनेगा ब्यास देवने महाभारत में दोनों हाथ उठाकर ये घोटना किये कि धर्म ही मनुश के अर्थ और काम का प्रदाता है यही धर्म मनुश के लिए मोच का बिधान करता है और दुनिया ऐसी पागल है अर्थ के पीछे काम के पीछे दोड़ रही है धर्म का सिवन नहीं करते हैं मेरे काने करता है धर्म अंधर श्रास का नाम नहीं बायरती जिवन पर दरी में धर्म की पर दिख्ठा है और धर्म का साखार विग्रह हमारे आप सभी संस्क्रिप साहित को पढ़िए उसमें एक व्यक्ति को रिश्यों में स्वर्व सम्मति से एक भोठना करते हुए कहा है राम विग्रह वान धर्म राम जो है वो धर्म की साकार नूर्ति धर्म क्या है जनी इसको जानना है तो तुम राम को जान लो राम के जीवन को जान लो राम के जीवन को जानते ही तुम्हे धर्म का गोध हो जाए धर्म क्रियात्मक है कि बात याद रखना धर्म प्रक्टिकेबल है धर्म तुम अपने जीवन में आतना सकते हो नोरा अप्रियातन नहीं लातंत को अजके लोग झालशा देते हैं वह फूजा की दर्म को तो कुझा की इत्षेटर में रखतो दर्म का अपने जीवन में कोई अस्थान नहीं मेड़ मेरे पास कुछ लोग आये थे चर्चा कर रहे थे आसरों में बैठे हुए और एक ऐसे ग्रूप से संब्धित थे जो धर्म निर्पेक्ष्टा की द्वाई देता है मैंने उसे पूचा हमका कि यार तुम लोग धर्म और निर्पेक्ष्ट दोनों सब्दों का अर्थ समझते हो कि नहीं और उसे लगए और निर्पेक्ष्टा अमसी दूनों का समझते हो क्या दुनिया में कोई नहीं तेक्ष्ट म्नीरी निर्पेक्ष्टा हो सकता है जिसे तुम मनुष्य का हाँ हाँ निसाचर हो सकता है धर्ब निर्पेच्छ को तुनसी दाजी ने असुर कहा है मनुष्य ने कहा है मानो समाज धर्ब निर्पेच्छ नहीं हो सकता निर्पेच्छ माने यह तो आपे जांगे जिसकी अपेच्छा नहों जिसकी आओ सकता नो हम आपसे अपेच्छा करते हैं अपेच्छा मने अब एर सोचे अपेच्छा मने क्या होता है जरूरत आवश्चिता और निर्पेच्छ मने जिसकी आवश्चिता में हो धर्म निर्पेच्छ का अर्थ होता है धर्म की अनावश्चिता क्या कोई मानों समाज की ऐसी रजना हो सकती है सब्हें मानों समाज की क्या दुनिया में कहीं ऐसा सब्हें मानों समाज है जिसको धर्म की आउशिक्ता न महसूस हुई हूँ मुझे तभी नहीं मिला दुनिया के बहुश देशों में घुमा हूँ एक दिन में मुझे बीस वस होगे दुनिया की देशों भूमते हैं और यहां लोग कहते थे कि यहां धर्म की आवशक्ता नहीं यह धर्म ने पर एक सब्सक्राइब जानते हो रश्या है इस सेकुलर सब्सक्राइब भारत में कि इसका आर्थ भी लोग नहीं जानते हैं सेकुलरिज्म किसे करते हैं कई खुड़े लिखे अंगरेजी खाँ जो पने आपको बांते हैं उसे मैंने पूचा उमका तुम्हें पता है सेकुलरिज्म का क्या थोता है उन्हें साफ उतर धर्मनिंगेट अरे हम का भले आदमी कभी डिक्षिलरी देखने कोशिश की चेम्बर डिस नवी जाकर देखो ऑक्सपोर्ड डिक्षिलरी देखो उसमें तुम्हें उसका सही अर्थ मिलेगा अर्शिया वालोंने इस सकुलर सब्द को अपना करके अपने को किस स्थिते में पहुंचाये यह सारी दुनिया जानते हैं सारी दुनिया को सो बरस मीन इते हुए तड केवल साथ बर सो ऑ क्या तुम्हें और विठी आज देखने चिस कम निजम ने सारी बूत किया था, ओ मर गया, और बिना मौत का मरा, बिना मारे मरा कजी के, कोई मारता और मर जाता तो यह था जिद्द करके मरा, लेकिन बिना मारे अपनी मोत मर गया, और आज उसकी नाम पर कोई आजू भाने वाला नहीं है, आख सोचे, जिस देश में इस धर्म निर्पेक्ष दुहाई दे उस्स भारत के लोग धर्म निर्पेक्ष मत्र नहीं सकता यह संगत है कि आप क्या समझते हो धर्म सापेख्षटता से क्या लेना देना देश देश रहे और देश नंते किसे सुमूं जलिए रिज्व मातर समाज होता है तो धर मतर के नाते मातर समाज बथा हुआ है eighty-four tired location कि अब इस घू लाहार मोने मोर्ण हो वह सबस c다 हो थो दो और फिलिंगी वह काग है ऐसे अभी जाती है उससे जादा वह भोगों ग्यान देते हैं वहां है दो थर्म को पैसे से ना पाजाता है यह भारत में धर्म निर्पेख्ष जीवत नहीं हो जी सकता है और उस धर्म को तुम सोचते हो उसकी आउट शिक्ता ही नहीं है कोई मानो समाज बन सकता है ऐसा जिसमें धर्म की प्रतिक ठान हो मेरे को तो भी तक मिला नहीं कोई और जिसमें मानो समाज के इस प्रकार की रचना की कल्पना की वह अभिनास के घर्द में चला गया, यह बात याद रुको, और फिर वी एक बात और समझे, इस देश में यहाँ धर्म है, और धर्म ही यहाँ पर यहाँ पूया गया है, दुनिया के देशों को जिसने धर्म की सीख दिये, और दुनिया में जहां पर मनुश्यता का संसकार द जिसकी अधर्म के तुने है, शिक्के के दो पहलू है, एक धर्म है और एक अधर्म है, बोले नहीं अधर्म तो नहीं चाहते हो, अधर्म नहीं चाहते हो, धर्म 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 नहीं चाहते हो, संति नहीं बोलोगे जूट बोलोगे क्या संति और जूट के बीच का कोई और रास्ता है इस एनिवे क्या संति इसलिए मेरे देवता धर्म भी कोई समाज नहीं बन सकता हमारे देश का आएवेल मुरुश्लान है और उसको क्या करते हैं राम अ विक्रहमान धर्म, राम धर्म की साकार प्रतिमा है, मुर्ति है, साकार विक्रह है, और राम में सारा भारत गुथा हुआ है, हाँ जिरा देखिए, भारत एक महान तक्तवेत्ता कवी, जिसका नाम था का ले जाएं, आप लोगोने सुना होगा उनका, उन्होंने राम के सुनूप का वर्म किया है, राम कैसे हैं, कैसे महान हैं, बहुत बिस्त त्रूप से राम की व्याक्या किया, और उनसे पूर मुमारसी बाग्मिकी, जिन्होंने राम की महिमा को सारी दुनिया में लेकिन गीक जिस से बाड़ मीकी गयाम हो आप टोशुच मैंते हो सुरार में आको पर माया सक्안 jiegen को पड़िए भब किरावां में मरसी बागीं के द्वारा लेकिन मरसी बाई कि जिन्मों ने राम तत्तकात बौध बोध कराया वह वाकमी कीride के गुरु थे कौन महात् Kirby आरद शाल रुभ दिवर्षीन आ रही ऑपने शठ्टों बगवान राम के स्वच्ट की व्याग क्या कर रहा है राम के स opens तो इसे हैं अब राम की गंभीरता का वरुन कर रहे हैं राम की दुणता का वरुन कर रहे हैं धायर का वरुन कर रहे हैं राम में धायर है हिमालिया के समान जैसे हिमालिया है हिमालिया के समान राम में धीरता है और समुद्र के समान राम में गंभीरता है आफ़े आफ जिला सोची समुद्रिवे गंभीरो अचलोर हमौन गैसे का समुद्र के समान गंभीर है और हिमाले के समान अचल ए देर है और भारत किसे काते हुआ भारत क्या है भारत की वैंख्या क्या है ब्यासधे अब बुशल कुरा में लिखते है उत्तर से समुद्र स्यार हिमाद्रे से वा देखिना तद्वर्षम भारतम नाम भार्दिय अद्रसल्दि जो समुद्र से उत्तर है हिमाले से दखिन में वो महान भूखंड भारत है और हिमाले की द्ड़ता और समुद्र की गंभीरता दोनों जिस व्यक्ति में हो क्या है भारत का साकार विख रहे है रां क्या है रां मने भारत भारत मने रां और एक कुछ बर्ष पल है आपने सुना होगा इंद्रा इंडिया लेकिन महरसी बार्विकी ने वो तो चाप लुष्व ने कहा था लेकिन महरसी बार्विकी देवर्षी नायद महाकवी कालिदास ऐसे हिश्णियों ने तत्वेताव ने भुटडा की कि भारत ही भगवान रां है जहां हिमाले और समुद्र एक होते हों जिसमें हिमाले और समुद्र एक साथ प्रतिख्षित हो वो राम है और हिमाले से समुद्र तक इसमें प्रतिख्षित है वो राम क्या है भारत है भारत का साकार रूप है साकार विग्र है भारती संस्क्रिती भारती संब्यता भारती जीवन बिधान साकार रूप से राम में प्रतिष्ठी थे इसलिए राम विक्रहवान धर्मा क्योंकि भारत की मांदा धर्म से आपको एक बात और निवेदन करूं आज दुनिया के देशों में हम भूबते हैं दुनिया के दुन मेरा आदर करते हैं किसके नाते हैं हमें धनी दरिद्र दंदिश के नागरिक हमारी सरकार में कोई ऐसा देश के नाधे नहिए हमारा आधर हो नहीं सकता शक्ति के नाते हूं हम रादर नहीं है आप जानते हो हम कितने शक्ति Θानum आ हैं कितने ऐसे तक होते हैं जिसके नादें दुनिया में आदर होता है लगती का समाज में आपके आदर के से होता है या तो आप धन्वान हो या तो आप बलवान हो धन्वान बलवान में तो गुन्वान हो आप और गुर्ड की परिक्षा आजकर विब्वत की छेटर में हो पी है और विब्वत की इस्तित 축a कहा यह आज जानते हो इसलिए आज डर्बानों रहे ना गोइन गुणवान रहे पिर रहे किआ जिसके नाते दुनिया में हमारी आदर हो पूर्देश्ठा हो कि और एक ही हमारे पास निधी है वह है धर्म की आज दुनिया हमारा आदर करती है हमारे अतीद के धर्म किनाते बर्तमान में दोगी नहीं रहा लेकिन हमारे पास वह बेग से लेकर के रामाहें तका साहित है जिनको रिशियों ने अपने तपवपूत जीवन के अनुभव से अभिवत किया है उनी के उस निभी को लेकर उन दुनिया में घूम रहे हैं अब एक कुछ दिलपूर्ण कोरिया में साउथ कोरिया में एक विश्व धर्म सम्मेलन था बहुत बड़ा सम्मेलन था 130 देशों से लोग उसमें भाग लेने आये थे भारत से हिंदू धर्म का प्रतम जुद करने के लिए मुझे चुना गया था मैं उसमें भाग लेने गया था साथ दिन वहां में रहा उसके विसे में हमारे प्रत्र का मियाता रहा सारा विवरन क्या क्या वहां पर हुआ और हमने देखा वा दुनिया के सभी धर्मों के अन्याई होने उस सभा में बैट करके जबचर्चा हो रही थी एक बिक्ती खड़ा हुआ है उसका ने के लिए एक हिजिन्ट का रहने वाला